नमस्कार दोस्तों, CEC के इस लाइव डिस्ट्रिक्ट लेक्चर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मित्रों, हमारी विशेष श्रृंखला Hindi भाषा और Hindi काव्य, इसके अंतर्गत हमने आप सभी के लिए कई लेक्चर्स आयोजित किए हैं और इन सभी लेक्चर्स को हमने आप सभी के लिए यूट्यूब पर अपलोड किया है। आपसे यही अनुरोध है कि आप इन लेक्चर्स को बार बार देखें और उसके उपरांत अपनी जिज्ञासाओं को, अपने प्रश्नों को हमारे साथ ज़रूर साझा करें। तो आज भी हम इस श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं और हम खास तौर पर आज चर्चा करने वाले हैं सूरदास पर। हमारा पहला सेशन समर्पित है सूरदास के परिचय पर। यहाँ पर हम सूरदास के व्यक्तित्व, उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। वहीं दूसरी ओर अपने दूसरे सेशन में हम Bhramar Geet Yojna यानी कि सूरदास की Bhramar Geet Yojna, इस पर चर्चा करेंगे। और इस सेशन के लिए एक बार फिर से हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं doctor P C Tandon. Doctor P C Tandon professor हैं दिल्ली विश्वविद्यालय के Hindi विभाग में। तो आइए इनका हम स्वागत करते हैं और सूरदास इस पर विशेष हम जानकारी प्राप्त करने की कोशिश करते हैं Dr. P. C. Tandon से। डॉक्टर टंडन, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
जी धन्यवाद। नमस्कार मित्रों, आज हम चर्चा कर रहे हैं Hindi के एक बहुत बड़े और बहुत महान कवि जिनको हम सूरदास के नाम से जानते हैं। सूरदास पूरी मध्यकालीन काव्यधारा में जो एक विशिष्ट काव्यधारा है कृष्ण काव्यधारा, उसके प्रवर्तक कवि माने जाते हैं। और कृष्ण काव्यधारा में भी एक और विशिष्ट काव्यधारा है जिसको अष्टछापी काव्य कहते हैं। अष्टछाप के कवि जो पुष्टि मार्गी भक्ति के अनुयायी कवि हैं, उनके भी प्रवर्तक सूरदास माने जाते हैं। कृष्ण भक्ति काव्य के माध्यम से सूरदास ने Hindi कविता और भारतीय कविता में कुछ ऐसे मानक स्थापित किए, कुछ ऐसे उदाहरण प्रस्तुत किए जो वस्तुतः यह कहा जा सकता है कि न भूतो न भविष्यति, जो उससे पहले कहीं दिखाई देते नहीं और बाद में होंगे कि नहीं इसकी संभावनाएं थोड़ी कम प्रतीत होती हैं, क्योंकि सूर के पास वह हृदय था जो भक्ति परक तो था ही, साथ साथ तमाम अन्य प्रवृत्तियों की परख करने की क्षमता और कुशलता भी सूरदास के पास थी। मध्यकाल की वो समस्त महत्वपूर्ण प्रवृत्तियां जिनको हम प्रेम के रूप में, श्रृंगार के रूप में, भक्ति के रूप में, इसी तरह वात्सल्य भावना के रूप में, विरहानुभूति, विरह अभिव्यक्ति के रूप में, ये ये तमाम वो पक्ष हैं जो मध्यकालीन कविता की एक पहचान हमारे सामने उजागर करते हैं। सूरदास का जो फलक है वो बहुत व्यापक है।
ऐसा कहा जाता है कि सूर जन्मांध थे, लेकिन यह विश्वास नहीं होता उनकी कविता को पढ़ने के बाद, उनकी कविता में उपलब्ध सौंदर्य अनुभूतियों को जिस तरह से, जिस बारीकी से अभिव्यक्त किया गया, उनको समझकर आत्मसात करके यह लगता नहीं कि वो जो जन्मांध थे। उन्होंने रंगों की परख भी अपनी कविताओं में, अपने पदों में बहुत ही प्रामाणिकता के साथ की है। हरित बांस की बांसुरी जब वो कहते हैं तो बांस की बांसुरी हरित हरे रंग की होती है, बांस हरे रंग का होता है, यह सूरदास को ज्ञात है। और पुष्पों के रंग भी सूरदास को ज्ञात हैं। कोयल और कौवे का रंग भी सूरदास को ज्ञात है। पुष्पों के, फलों के, इन सब का जब उल्लेख वो करते हैं, और यहाँ तक कि कृष्ण पीताम्बर हैं, इंद्रधनुषी रंग क्या है, इन सब की भी चर्चा वो अपनी कविता में करते हैं। तो सूरदास वास्तव में एक बड़े व्यापक हृदय के साथ कविता को हमारे समक्ष रखते हैं। ऐसे कृष्ण भक्ति काव्यधारा, जो कि सगुण काव्यधारा की एक प्रमुख काव्यधारा है, उसका प्रवर्तन करने वाले महाकवि सूरदास, जिनकी एक ही रचना सूरसागर एक बहुत बृहत रचना है। सूरसागर में भ्रमर गीत प्रसंग भी है। सूरसागर के आधार पर सूर की भाषा जो कि ब्रज भाषा है, ब्रज प्रदेश के वो कवि हैं, वो उस कवि के अभिव्यक्ति कौशल, उनकी काव्य कला, इसकी भी तुलना जब हम करने बैठते हैं तो हमें कोई दूसरा कवि उस तरह का प्रतीत नहीं होता जो सूर के निकट पहुंचे। सूर में वो समस्त विशेषताएं अभिव्यक्ति कौशल की, कलात्मकता की हैं, जो अन्य कवियों में कहीं कहीं, कहीं एक, कहीं दो, कहीं तीन दिखाई देती हैं, लेकिन सूरदास ने उन समस्त कलात्मक सौंदर्यपरक विशिष्ट आयामों को अपनी कविता में शामिल किया है। इस दृष्टि से यह जो कवि है, पाठ्यक्रमों में निर्धारित करने का मुख्य प्रयोजन भी यह है कि कविता की जो संवेदना होती है, काव्य की संवेदना का हृदय स्पर्शी जो आयाम होता है, उसका बोध भी पाठकों तक पहुंचना चाहिए। किस तरह कवि श्रृंगार का, प्रेम का, भक्ति का, वात्सल्य का एक एक कोना झांकता है और उस कोने की जो सूक्ष्म से सूक्ष्म अनुभूति है उसको आत्मसात करके वह बड़े चित्रात्मक रूप में प्रस्तुत करता है। सूर की जो सौंदर्य दृष्टि है वह इतनी अद्भुत और इतनी विलक्षण है कि न केवल मानवीय सौंदर्य तक वो केंद्रित रहे, राधा के, कृष्ण के रूप सौंदर्य, रूप वैभव को तो वो कई पदों में अलग-अलग तरह से चित्रित करते हैं, लेकिन प्रकृति का सौंदर्य, भावों का और विचारों का सौंदर्य जो भ्रमर गीत प्रसंग में उद्धव और गोपियों के जो तर्क वितर्क हैं, उनमें जो तार्किकता के भीतर निहित वैचारिक सौंदर्य है सूर का, वह अद्भुत है। जहाँ सगुण और निर्गुण के द्वंद्व को उजागर करने और सगुण की निर्गुण पर विजय दिखाने का ये जो पूरा एक ताना बाना सूरदास बुनते हैं, वह वास्तव में सूर की विलक्षणता के ही द्योतक बनकर हमारे सामने आते हैं। तो ऐसे Hindi के कृष्ण भक्त कवि, जो कि कृष्ण काव्य परंपरा के प्रवर्तक कवि हैं और अष्टछाप के शिरोमणि कवि, उनको शीर्षस्थ कवि अष्टछाप अष्टछापी काव्यधारा का माना जाता है, वह सूरदास जिनका स्थान धर्म, साहित्य और संगीत के संदर्भ में तो अद्भुत है ही। रागाश्रित कविता, जो पद हैं उनके वो रागों पर आश्रित हैं और गेय पद हैं, गीति गीति तत्व उनमें अद्भुत दृष्टि से दिखाई देता है। ऐसे महान कवि का जो भाषाई क्षेत्र है, जो अभिव्यक्ति कौशल का क्षेत्र है, वह भी बड़ा व्यापक है और पूरे मध्ययुगीन काव्यधारा और कवियों में वो एक अलग स्थान प्राप्त करते हुए दिखाई देते हैं। इसलिए सूरदास को भक्ति काव्य के अग्रगण्य कवियों में माना जाता है। एक तरफ राम भक्ति काव्य में तुलसीदास अग्रगण्य है और दूसरी तरफ कृष्ण भक्ति काव्य में सूरदास अग्रगण्य माने जाते हैं। सूर वात्सल्य रस के सम्राट भी कहे जाते हैं। ऐसा वात्सल्य रस का अद्भुत मार्मिक हृदयस्पर्शी चित्रण, बाल मनोविज्ञान की ऐसी सुंदर कलात्मक सूक्ष्म अनुभूतियां और अभिव्यक्तियां ये अन्य किसी कवि में देखने को नहीं मिलती। हालांकि बाल मनोविज्ञान पर और बाल साहित्य पर, बाल कविताओं पर लेखन की एक सशक्त परंपरा हमारे पास Hindi में और भारतीय साहित्य में रही है, लेकिन समग्रतः अगर तुलना करें तो सूर का कोई सानी, कोई तुलना नहीं है। इस दृष्टि से हम देखें विप्रलंब श्रृंगार, जिसको हम विरह अनुभूति से जोड़कर देखते हैं। संयोग श्रृंगार के दो पक्ष हैं, संयोग और वियोग। तो जो वियोग है उसे विप्रलंब श्रृंगार शास्त्र में कहा गया। उस दृष्टि से भी सूरदास बहुत ही मर्मस्पर्शी कवि हैं। गोपियों के विरह के जो पद सूरदास ने लिखे हैं और प्रेम और विरह की अनुभूतियों को व्यक्त करने वाले जो पद सूरदास के हैं, वह हिंदी साहित्य ही नहीं, भारतीय वांग्मय की अमूल्य धरोहर हैं। इस तरह ब्रजभाषा में एक साहित्यिक पहचान विशिष्ट रूप से बनाने बनाने वाला कोई महान कवि है तो वो सूरदास हैं। सूरदास नामक यूं तो कुछ अन्य कवियों का उल्लेख भी इतिहास में और साहित्य में मिलता है, लेकिन नाम साम्य के कारण उनके जीवन परिचय को जब हम देखते हैं तो यह कहीं-कहीं थोड़ी ओवरलैपिंग, थोड़ी-थोड़ी गड़बड़ी भी हुई है। सूरदास के स्वरचित ग्रंथों के आधार पर हम जब सूर के जन्म आदि, परिवार आदि, मृत्यु आदि के बारे में विचार करते हैं तो यह कह सकते हैं कि सूर का जन्म सन 1478 में ऐसा उल्लेख हमें मिलता है, जो दिल्ली के बिल्कुल निकट एक सीही नाम का गांव है और उस गांव में सूर का जन्म हुआ। और ऐसा भी माना जाता है कि वे जन्मांध थे, नेत्रहीन वो जन्म से ही थे। एक ऐसी धारणा, एक ऐसी मान्यता मिलती है। इसीलिए जाति पाति के बंधन से वो परे थे। और ऐसा भी कहा जाता है कि जाति पाति पूछे नहीं कोई, हरि को भजे सो हरि को होई। ये बात सूर ने विशेष रूप से अपनी कविता में व्यक्त की है। व्यक्ति की पहचान सूर की दृष्टि में उसकी जाति से, उसके पद से, उसके वंश से नहीं होती, वह उसके कर्म से होती है। और जो हरि का भक्त है, भगवान की, ईश्वर की भक्ति करता है, वह हरि का ही दास है, इसलिए उसकी क्या जाति है, वह तो भक्त है। इस तरह से हम देख सकते हैं कि लगभग 30-32 वर्ष की अवस्था में सूरदास वल्लभ संप्रदाय में दीक्षित हुए और अंतकाल तक सूरदास इसी वल्लभ संप्रदाय की पुष्टि मार्गीय भक्ति से जुड़े रहे। उनका देहावसान सन पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी के लगभग, ऐसे ऐसी एक धारणा है, ऐसी एक मान्यता है, पारसोली ग्राम में हुआ। इस प्रकार का आकलन साहित्यविदों ने, इतिहासकारों ने किया है। सूर की महत्वपूर्ण रचनाएं अनेक हैं। उनके लगभग 25 ग्रंथों का उल्लेख इतिहास ग्रंथों में मिलता है। सूर विषयक जो शोध हुई है उसके आधार पर ऐसा कहा जाता है कि उल्लेख 25 ग्रंथों का मिलता है, जिसमें सूर सारावली एक बहुत ही चर्चित रचना है, सूर रामायण का उल्लेख भी मिलता है, भंवर गीत, और सूरदास के विनय पद, साहित्य लहरी उनकी एक बहुत चर्चित शास्त्रीय पुस्तक है। सूर पच्चीसी, सूर सागर, सूर सागर सार जो संग्रह है, सूर शतक, ऐसी बहुत सारी रचनाएं सूरदास के नाम से हमें प्राप्त होती हैं। और सबसे बड़ी पुस्तक जो महत्वपूर्ण पुस्तक है जिससे सूरदास की एक अलग पहचान बनती है, जिसमें बहुत सी पुस्तकों का संग्रह है, वह सूर सागर है। इसी तरह सूर सारावली और साहित्य लहरी, ये भी सूर की पहचान बनाने वाली महत्वपूर्ण पुस्तकें मानी जाती हैं। जहाँ तक बात सूरसागर की है, सूरसागर सूरदास की कीर्ति का, यश का, ख्याति का एक महत्वपूर्ण प्रमाण है। उसे कृष्ण भक्ति काव्य का आधार स्तंभ भी कहा जाता है। सूरसागर भागवत के अनुसार और उसी की परंपरा को ध्यान में रखकर उनका उसका अनुकरण करते हुए रची गई एक महत्वपूर्ण वह रचना है, जिसमें बार बार सूर यह कहते भी हैं, सूर कयो भागवत अनुसार। तो भागवत के अनुसार सूरदास, इसका मतलब भागवत का अध्ययन, बड़ा गहन अध्ययन सूरदास ने किया था और उसका प्रभाव भी उन पर था। सूरदास ने इस सूरसागर रचना के अंतर्गत, बृहत रचना के अंतर्गत विनय के पदों का, दशावतारों का बहुत ही सुंदर चित्रण किया है। कवि दृष्टि मुख्य रूप से कृष्ण लीलाओं पर अधिक केंद्रित रही है। कृष्ण सूर के आराध्य हैं और कृष्ण की अनेक लीलाएं जो कि गोप गोप गोपियों के साथ की गई लीलाएं हैं, जो कालिया दमन आदि की लीला है, समुद्र और जो जो यमुना में की गई क्रीड़ाएं हैं, ऐसी तमाम तरह की लीलाएं, इन पर सूर ने अपनी दृष्टि को विशेष रूप से केंद्रित रखा है। कवि दृष्टि मुख्य रूप से जो रूप माधुर्य है, रूप माधुर्य चाहे वो कृष्ण का हो, राधा का हो, गोप गोपियों का हो, अद्भुत एक अनुपम बाग, जुगल कमल पर गजबर क्रीड़त तापर करत सिंह अनुराग, इस तरह का चित्र भी उतारते हैं। सूर के भी, चाहे वो बाल कृष्ण हो, युवा कृष्ण हो, उन सब के भी बड़े सुंदर सुंदर चित्र सूरदास उतारते हैं। प्रेम और विरह का सूरसागर में विशेष रूप से विस्तार से चित्रात्मक वर्णन सूरदास करते हैं। उद्धव गोपी संवाद की बात करें, भ्रमर गीत प्रसंग की बात करें, इन सब पर भी कृष्ण कृष्ण को एक विशिष्ट लोक नायक के रूप में प्रस्तुत करते हुए सूरदास ने बहुत व्यापक फलक पर कविता के माध्यम से इन सबको दर्शाने का यत्न किया है। कृष्ण का जो लोक रक्षक रूप है वह सूरसागर में है तो अवश्य, लेकिन तुलना में कम है। अगर लोक रंजक रूप की तरफ दृष्टि डालें तो वह सूरसागर में बहुत अधिक है। इसलिए लोक रक्षक कृष्ण के साथ साथ लोक रंजक रूप कृष्ण का यह परिमाण में अधिक दिखाई देता है। सूरसागर का जो वस्तु परिदृश्य है, <clears throat> अगर उस पर नज़र डालें तो लीला परक अधिक है और कृष्ण कृष्ण की गोप गोपियों की, ब्रज प्रदेश के निवासियों की जो गोचारण लीला है, मान लीजिए गोदोहन लीला है, ऐसी तमाम तरह की लीलाओं में सूर का मन बहुत रमता है और उनमें वो बहुत विस्तार से वर्णनात्मकता करते हुए दिखाई देते हैं। पुष्टि मार्ग के अनुसार सूर ने भी कृष्ण लीलाओं में राधा को मुख्य स्थान दिया है। <clears throat> इसका अर्थ है कि राधा वल्लभ संप्रदाय का प्रभाव सूरदास पर था <clears throat> और राधा जो है वह वस्तुतः एक आद्या शक्ति के रूप में चित्रित है। <clears throat> इसलिए सूरदास ने भागवत का विधिवत शब्दशः अनुवाद न करते हुए भी उसका प्रभाव जरूर ग्रहण किया और उस प्रभाव से जो भी विषय वस्तु भाव सौंदर्य सूरदास ग्रहण करते हैं उसको वो अपनी कलात्मक सूझबूझ से मौलिकता प्रदान करते हुए प्रतीत होते हैं। इसलिए उसे अनुवाद नहीं कह सकते, लेकिन उसकी प्रभावात्मकता यत्र तत्र दिखाई देती है। वात्सल्य, श्रृंगार, ऐसे हृदयग्राही चित्र सूरदास उतारते हैं। बालकृष्ण मैया कबहू बढ़ेगी चोटी, कितनी देर मोहे दूध पिबत भई, ये अबहू है छोटी, या इसी प्रकार के अन्य बाल मनोविज्ञान सुलभ प्रश्न <clears throat> जो वो अपनी माता से करते हैं, जो वो अपने मित्रों से करते हैं, जो वो अपने परिजनों से करते हैं, उनका भी बहुत सुंदर चित्रण यहाँ पर उतारा गया है। कृष्ण जीवन की संपूर्ण कथा को महात्म्य अगर सूरदास देना चाहते थे तो उन्होंने कई अवसर खोज लिए हैं। जहां कहीं भी उन्हें मौका मिला उन्हें सूर की कृष्ण की महिमा और गोप गोपियों के साथ उनके जीवन यापन, उनकी तमाम तरह की लीलाएं, इनके प्रसंगों को इस तरह से गढ़ा है कि सूरदास जैसे इन प्रसंगों की तलाश में दिखाई देते हैं और जहां कहीं भी अवसर आता है उस पर एक सुंदर पद वो लिख डालते हैं। सूर के काव्य में जो मुख्य रूप से प्रवृत्तिगत सौंदर्य दिखाई देता है, क्योंकि सूर एक भक्त कवि हैं, वो प्रेम भी उनकी कविता में उतना ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है, वात्सल्य भी उतना ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है। इसलिए भक्ति, वात्सल्य और प्रेम, प्रेम में भी संयोग और वियोग, यह श्रृंगार का एक पक्ष है। इनके बहुत सुंदर सुंदर चित्रात्मक पद सूरदास ने रचे हैं।
उच्च कोटि के भक्तों में भक्त शिरोमणि क्या कहे जाते हैं सूरदास। तो सूरदास को हम भक्ति की दृष्टि से जब देखते हैं तो उनके लिए भक्ति साधन नहीं है, भक्ति उनके लिए साध्य है। वह उस साध्य तक पहुंचने के लिए ये सब उपक्रम करते हैं। उनके मत से इस मायावी, इस प्रपंची संसार से मुक्ति पाने का एकमात्र सहज सरल उपाय अगर कुछ है तो वो कृष्ण की भक्ति है। इसलिए वो इस प्रपंच से, इस माया से, इस भ्रम से, इस असत्य या मिथ्या से बचने के लिए भक्ति के मार्ग को अपनाने का एकमात्र उपाय सुझाते हैं। इसलिए हरि भक्ति उनके लिए सर्वोपरि है। इसके बिना वे जीवन को भार स्वरूप स्वीकार करते हैं। वो कहते हैं कि अगर भक्ति नहीं है तो जीवन एक बोझ है और वह बोझ उठाकर चलना कठिन हो जाता है। और भक्ति से, भक्ति मार्ग से यदि हम अग्रसर होते हैं तो यह जीवन खुशी खुशी आसानी से यापन हो जाता है। भौतिक विषयों के दुष्परिणामों का उद्घाटन, प्रभु प्रेम का प्रतिपादन वो इतनी खूबी से करते हैं कि मृग तृष्णा की तरह भटकते हुए भक्त, सांसारिक लोग हरि लीला या कृष्ण लीला की ओर ऐसे अग्रसर हो जाते हैं, अनायास आकृष्ट हो जाते हैं कि वो उन्हें लगता है कि जीवन का जो सार है वो उन्हें प्राप्त हो गया। भक्ति के बिना वे समस्त साधनों को, दुनिया की जितनी उपलब्धियां हैं, जितनी सुख सुविधाएं हैं, अगर भक्ति नहीं है तो वो सब कुछ व्यर्थ है, ऐसा सूर मानते हैं, बल्कि उन्हें सांसारिक बंधन के रूप में सूर स्वीकार करते हैं। हरि का भक्त स्वयं हरि स्वरूप हो जाता है, ऐसी सूरदास की मान्यता है। यानी जैसे तुलसी कहते हैं सिया राम में सब जग जानी, तो तुलसी की भी मान्यता है कि हरि का जो भक्त होता है वो हरिमय हो जाता है, उसके अपने भीतर ही उसे उस आराध्य, उस ईश्वर के दर्शन का बोध होने लगता है, अनुभूति होने लगती है। इसीलिए वह ब्रह्म और महादेव से भी महान हो जाता है। वह ईश्वर से वो या महादेव भगवान शिव से भी बड़ा हो जाता है जब कृष्णमय हो जाता है। हरि के जन सब ते अधिकारी।
उनको दुनिया की हर चीज पर अधिकार होता है अगर वो हरि की कृपा उन पर है और वो हरि के जन हैं। सूर की रचनाओं में दो प्रकार की भक्ति सामान्यतः देखी जाती है, एक विनय संबंधी भक्ति और दूसरी सख्य संबंधी। तो विनय भाव की भक्ति और सख्य भाव की। विनय में आर्द्रता है, विनम्रता है और प्रपत्ति है। भगवान के समक्ष विनय भाव से भक्त अपनी मनोभावों को व्यक्त करता है, अपनी प्रार्थना प्रस्तुत करता है। और सख्य भाव में भक्त ईश्वर को अपना सखा, अपना मित्र बना लेता है। वल्लभाचार्य द्वारा पुष्टि मार्ग में दीक्षित होने से पहले सूरदास बहुत अपने को कमजोर, बहुत घिघियाता हुआ <clears throat> पाते हैं। अपने को पतित मानकर, प्रभु को पतित पावन मानकर वे अपने उद्धार की प्रार्थना करते हुए बार-बार दिखाई देते हैं, अपनी दीनता प्रकट करते हुए दिखाई देते हैं। प्रभु हो सब पतितन को टीको। दुनिया में जितने पतित हैं उन सब पतितों में श्रेष्ठ पतित, पतित जो पतितों का टीका है, तिलक है, वो अपने को मानते हैं। और पतित सब धौंस चारी के हों तो जन्मत ही को। <clears throat> इस तरह से सूर अपनी सगुण भक्ति की जो भावना है, सगुण भक्ति का जो भाव है, उसके माध्यम से जीवन के प्रथम चरण में निर्गुण ब्रह्म की महिमा का गान करते हुए भी दिखाई देते हैं। सगुण भक्त कवि हैं, लेकिन प्रारंभिक दिनों में निर्गुण भक्ति की भी नैनन निरख श्याम स्वरूप रयो घट घट व्यापी सोई ज्योति रूप अनूप। वही घट घट में व्याप, व्याप्त है और एक ज्योति के रूप में इस पूरी सृष्टि में वही आलोक विकीर्ण करता हुआ दिखाई देता है। यह सूरदास की वह प्रारंभिक भक्ति है जब वो निर्गुण भक्ति की ओर भी कहीं-कहीं थोड़ा झुकते हैं। इन्हीं पदों में वे माया का वर्णन भी ब्रह्म ज्ञानियों की शैली में करते हैं। माधर्व न को हटकों गाई, भ्रमत निसि बासर अपथ पथ अगही गही नहीं जाई। लेकिन जैसे ही वो वल्लभाचार्य के संपर्क में आते हैं और निर्गुण के प्रति उदासीन और सगुण के प्रति समर्पित होते चले जाते हैं, रूप रेख गुण जाति जुगत बिन निरालंब कित धावे। तर्क करती हैं गोपियां और उद्धव से पूछती हैं कि रूप रेख गुण जाति जुगत बिन, अगर ये सब नहीं है तो इनके बिना निरालंब भला वो कैसे यहाँ वहां दौड़ते हैं कृष्ण, वो गोचारण कैसे करते हैं, वो माखन लीला कैसे करते हैं, वो कालिया दमन कैसे करते हैं, वो आ, माता पिता के साथ लाड़ कैसे करते हैं। सब विधि अगम विचार ही ताते सूर सगुन पद गावे। सूर कहते हैं कि सब दृष्टि से विचार करने के बाद अंततः मुझे लगा कि सगुण भक्ति ही श्रेष्ठ है और इसलिए मैं सगुण भक्ति के पद ही सूर कृष्ण के गाता हूँ। सूर ने नवधा भक्ति के सभी रूपों का वर्णन अपनी कविता में किया है। <clears throat> किंतु सर्वाधिक भक्ति भाव जो उन्हें आकृष्ट और प्रभावित करता है वह सख्य भाव है, वात्सल्य भाव है, माधुर्य भाव है। उनके पदों में विशेष रूप से इस प्रवृत्ति को हम सर्वाधिक मात्रा में देख पाते हैं। सूरसागर में बाल लीलाएं बड़ी अद्भुत हैं, गोचारण लीलाएं बहुत अद्भुत हैं। सुदामा की दरिद्रता और उसका विदारण ये सख्य भाव से कृष्ण जब करते हैं तो सख्य भक्ति के अतुल्य उदाहरण हमारे सामने उभर कर आते हैं। वहाँ सूरदास यह बताना चाहते हैं कि सुदामा भले ही कृष्ण से न मिले हों बरसों से, भले ही वो बहुत गरीब अवस्था वाले हों, लेकिन जो सखा भाव है, जो मित्र भाव है, उसका निर्वाह सूरदास करवाते हैं कृष्ण से और सुदामा के प्रति उनके उद्गार प्रकट होते भी हैं। इस तरह हम देखते हैं कि सख्य भक्ति की तरह वात्सल्य भाव वह भी भक्ति का ही एक हिस्सा है। वात्सल्य भी एक तरह की भक्ति है और वात्सल्य भाव निष्काम भाव की भक्ति का पोषक माना जाता है। इसी तरह विरक्ति की भावना <clears throat> जिसमें न इंद्रिय सुख की कामना है, सूरदास ने वात्सल्य भाव के माध्यम से अपनी भक्ति का यशोदा और बालकृष्ण जो प्रेम है उनको कितनी खूबी के साथ चित्रित किया। ऐसे सरल, स्वाभाविक, हृदय स्पर्शी और हृदयग्राही चित्र अन्य कहीं अन्य किसी कविता में नहीं मिलते हैं। ऐसा अनेक चिंतकों ने, विचारकों ने, आलोचकों ने अपने मतों में कहा भी है। हरिवंशलाल शर्मा ने कहा, यदि कहा जाए कि सूर ने पुरुष होते हुए भी माता का हृदय पाया तो असंगत नहीं होगा। और आचार्य शुक्ल ने तो लिखा कि माँ के हृदय का कोना कोना झांकाए। इस तरह के तमाम कथन इस बात के पोषक और इस बात को प्रमाणित करते हैं कि प्रेमा भक्ति हो, वात्सल्य भक्ति हो, विनय भक्ति हो, उन सब का एक ही लक्ष्य है, वह है आराध्य तक पहुंचना। माधुर्य भाव की भक्ति में भी सूरदास की गति अद्भुत है। इस तरह हम देख सकते हैं कि भगवान की लीलाएं हों, वो शक्ति परक हों, सौंदर्य परक हों, भावपरक हों, विचारपरक हों, उन सबको सूरदास ने बहुत नज़दीक से देखा है, अनुभव किया है और बहुत ही बेहतरीन अभिव्यक्ति के माध्यम से इन समस्त गेय पदों की रचना करते हुए Hindi कविता को, भारतीय पूरी कविता को बहुत समृद्ध और संपन्न बना दिया है। तो इस तरह सूरदास एक महान कवि, एक बड़े कवि, एक दिव्य दृष्टि वाले कवि हैं, ऐसा हम समझ सकते हैं। आज हम इस चर्चा को यहीं विराम देते हैं और फिर अगले विषय के साथ आपके सामने उपस्थित होंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
Surdas के काव्य में एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसंग देखने को मिलता है, जिसकी चर्चा Hindi जगत में और भारतीय साहित्य में भरपूर होती है। वह है सूर की Bhramar Geet Yojna. मध्यकाल में हम जानते हैं कि भक्ति के जो युगीन विवाद थे, उनमें सगुण भक्ति और निर्गुण भक्ति के बीच भी एक विवाद था। वस्तुतः ये दो धाराएं हैं, सगुण मार्गी भक्ति धारा और निर्गुण मार्गी भक्ति धारा। सगुण मार्गी भक्ति धारा के अंतर्गत हम देखते हैं कि कृष्ण मार्गी और राम मार्गी, यानी कृष्ण भक्ति और राम भक्ति काव्य धारा, ये दो मिलती हैं। और निर्गुण काव्य में ज्ञान मार्गी और प्रेम मार्गी, ये दो धाराएं मिलती हैं। जो ज्ञान मार्गी धारा है वो संतों की काव्य धारा है, जिसमें कबीर, सुंदर, दादू, नानक आदि, सहजोबाई आदि ये मिलते हैं। और प्रेम मार्गी काव्य धारा जो है वो सूफी काव्य धारा है, जिसमें जायसी, मंझन, उस्मान, नूर मोहम्मद या मौलाना दाऊद, कुतुबन आदि मिलते हैं। इधर राम भक्ति और कृष्ण भक्ति काव्य धारा में हम देखें तो तुलसी राम भक्ति काव्य धारा के प्रवर्तक हैं और सूर कृष्ण भक्ति काव्य धारा के प्रवर्तक हैं। लेकिन अपने अपने मत लगे बाद ही मचावत शोर, ऐसा मध्यकाल का कवि जब लिखता है कि सब अपने अपने मत का प्रतिपादन करने में लगे हुए हैं और व्यर्थ में शोर मचा रहे हैं, और यह नहीं जानते कि अंततः एक आराध्य वही है। तो मार्ग अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन साध्य वही है जहां पहुंचना है। भ्रमरगीत प्रसंग की जो योजना है, उसका जो प्रयोजन है, वह वस्तुतः सगुण भक्ति की निर्गुण भक्ति धारा पर या परंपरा पर विजय दिखाना है। गोपियों के और उद्धव के मध्य जो संवाद होता है, उस संवाद का विधिवत जो उसकी योजना बनाई गई, उस योजना का जो प्रयोजन है वह गोपियों द्वारा उद्धव की पराजय दिखाया जाना एक एक प्रायोजित कार्यक्रम है। बाकायदा कवि इस योजना को बनाकर चलते भी हैं। बहुत से कवियों ने भ्रमरगीत प्रसंग लिखा है। नंददास का भंवरगीत भी इस दृष्टि से बड़ा चर्चित है। सत्यनारायण कवि रत्न का भी बड़ा चर्चित है। और लगभग मध्यकाल के अधिकांश कवियों ने कम और ज़्यादा, कहीं किसी ने दो चार छः छंद लिखकर भी भ्रमर गीत प्रसंग में प्रवेश किया है और किसी ने और विस्तार से पूरी प्रसंग की नियोजना भी की है। तो भ्रमर गीत संग्रह नाम से एक बृहद पुस्तक भी आती है जिसमें भक्तिकाल और रीतिकाल के बहुत सारे कवि, यहाँ तक कि आधुनिक काल में भी, आधुनिक काल में जगन्नाथ दास रत्नाकर उद्धव शतक लिखते हैं तो वही पूरा भ्रमर गीत प्रसंग है, वो एक अलग तरह से, एक अलग सौंदर्य के साथ हमारे समक्ष आता है। तो सूरदास का जो भ्रमर गीत प्रसंग है वह वास्तव में उस परंपरा में सूर को अलग रूप से स्थापित करता है, प्रतिष्ठित करता है। सूर की पहचान भ्रमर गीत परंपरा नियोजन में अलग तरह से बन जाती है। हम देख सकते हैं कि ये कहा जाता है कि साहित्य जो है वो समाज का दर्पण है और समाज में बहुत सारी परिस्थितियां, राजनीतिक, सामाजिक, धार्मिक, आर्थिक आदि आदि, ये साहित्य और साहित्यकार दोनों को प्रभावित करती हैं। लेकिन ऐसी अनेक भावधाराएं जो समाज में जन्म लेती हैं और युग समय सापेक्ष रहती हैं और फिर समाप्त हो जाती हैं। लेकिन भ्रमरगीत प्रसंग वाली योजना उस जमाने, उस समय की देन भले ही है, लेकिन वह आज भी उतनी ही जीवंत और उतनी ही प्रासंगिक है। इसलिए वह एक अपवाद धारा है जो आज भी अपनी महत्ता बनाए हुए है। बहुत से वर्षों से हम देख सकते हैं कि अबाध गति से बहने वाली, निरंतर प्रवाहित होने वाली यह धारा जो भाव वहन की शक्ति को आत्मसात करती है, जीवित रखती है, गतिशील बनाए रखती है, वह धारा है भ्रमर गीत परंपरा, जिसमें भ्रमर एक भ्रमर यानी भंवरा, ये प्रतीक है। ये प्रतीक है रस लोलुप का, रस लोलुपता, प्रेम प्रवंचक जो रसिक है उसका प्रतीक है भंवरा। प्रेम में छल करने वाला, प्रेम पात्र को धोखा देकर अन्यत्र विचरण करने वाला, ये उसका प्रतीक है भंवरा। इसलिए कभी किसी एक कली पर, कभी किसी दूसरे पुष्प पर वह रसपान करता है, वह भ्रमण करता है यहाँ से वहां, वहां से यहाँ, और फिर किसी एक पुष्प या कली पर स्थिर होकर नहीं रहता। यह जो चंचलता है, यह जो रस लोलुपता है, उसको प्रतीक बनाकर कवि ने बहुत सुंदर प्रसंग का नियोजन किया है। यह जो भ्रमर वृत्ति है, भंवरे की जो वृत्ति है, उसको केंद्र में रखकर गोपियां उद्धव से संवाद करती हैं और किसी भी सुंदर से सुंदर रसीले पुष्प का परित्याग करने में भी, अन्य पुष्प के आकर्षण में परित्याग करने में भी भंवरे को कोई संकोच नहीं होता। रस के मर्मज्ञ बड़े बड़े कवियों ने पुष्प के समान सुकुमार नारी के कोमल और सरस हृदय में पल्लवित होने वाले प्रेम का परित्याग करके किसी पुरुष को अन्य कामिनियों के साथ या उनकी ओर आकृष्ट होते हुए, उनसे रमण करते हुए देखा तो उसे भ्रमर के नाम से संबोधित किया। सामान्य लोक जीवन में भी किसी ऐसी वृत्ति के व्यक्ति को देखकर कहते हैं कि भंवरा है, यह यत्र तत्र विचरण करता है। तो भ्रमर के नाम से यह जो प्रतीक अर्थ ग्रहण किया, यह वास्तव में एक विलक्षण सूझबूझ का परिचायक है। पुरुष की प्रवंचना, सुकुमार नारी की विरह व्यथा और उससे सुसज्जित गीतों को भ्रमर गीत के नाम से ही जाना गया, जो कि Hindi के मध्यकाल के बहुत से कवियों ने इसकी रचना की है। भ्रमर गीत में प्रतीक शैली द्वारा नायक की निष्ठुरता, प्रवंचकता, लंपटता, रसलोलुपता, इनकी विशेष रूप से चर्चा की गई है। और नायिका की मूक व्यथा, विरह वेदना, विरह में, वियोग में जो नायिका का की जो विकलता है उसका और उपालंभ आदि उलाहने देती है, शिकायत करती है नायिका। तो इन सबको ध्यान में रखकर जो ताना बाना Surdas ने कविता में इस प्रसंग के संदर्भ में प्रस्तुत किया वह अद्भुत है। भ्रमरगीत की इस परंपरा का बहुत से कवियों ने अनुसरण किया और इसीलिए डॉक्टर हरिवंशलाल शर्मा, जिन्होंने हरिवंशलाल शर्मा जी ने बहुत महत्वपूर्ण काम सूर के संदर्भ में किया है, उन्होंने एक जगह लिखा भी है कि अभिज्ञान शाकुंतलम में राजा दुष्यंत की पहली रानी हंस पादिका द्वारा शकुंतला के प्रेम में डूबे हुए दुष्यंत को जो उपालंब भ्रमर को संबोधित करते हुए दिलाया गया है, उसे प्रथम भ्रमर गीत माना गया है। तो इसका मतलब है कि अभिज्ञान शाकुंतलम में भी संकेत से इस परंपरा के उद्भव का उल्लेख हमें मिलता है। लेकिन सूर में जिस भ्रमरगीत प्रसंग की चर्चा हम करते हैं वह उद्धव गोपी संवाद का उल्लेख है और वह लगभग सभी कवियों ने जाति, धर्म, भाषा आदि का भेद भुलाकर, चाहे वो हिंदू कवि हों, चाहे वो गैर हिंदू कवि हों, उन सबने, जिसमें रहीम का नाम भी है, जिसमें बहुत बड़े स्वच्छंद काव्यधारा के आदि कवि रसखान का नाम भी है, उन्होंने निर्गुण, मलूक, मुकुंद आदि इन कवियों की बात भी करें, सुंदरदास की तरह कृष्ण भक्ति का ही प्रतिपादन किया है। वे कृष्ण भक्ति के प्रकरण में, प्रसंग में ही इस भ्रमरगीत परंपरा का उल्लेख करते हैं। सूर की जो मोहक अभिव्यक्ति है, वह एक ही भावधारा में समस्त बाद के कवियों को बहाकर ले जाती है। इसलिए Hindi के भक्तिकालीन, रीतिकालीन बहुत से कवियों ने अपने स्फुट पदों में उद्धव गोपी संवाद का उल्लेख अलग से भी किया है। मतिराम जैसा कवि, यह भी भ्रमर गीत प्रसंग के कुछ छंद अलग से लिखते हैं। देव, घनानंद, पद्माकर, सेनापति, भिखारीदास, हित वृंदावन दास, ऐसे बहुत से कवियों का उल्लेख है जो रीतिकाल के कवि हैं। इन्होंने भी कृष्ण भक्त कवियों की तरह, भक्तिकालीन कवियों की तरह भ्रमर गीत प्रसंग में अपनी विशिष्ट अभिरुचि रखी है। विचार की दृष्टि से काव्यधारा में रीतिकालीन भ्रमर गीत प्रसंग में वो गहनता हालांकि दिखाई भले ही ना देती हो, लेकिन वह धारा अबाध गति से बहती हुई अवश्य दिखाई देती है। इस काल के काव्यशिल्पी देव, मतिराम, घनानंद ने तो भक्तिकालीन विचार पक्ष को गौण रखकर विरहानुभूति की मर्म योजना और भाषा के सौष्ठव में अपनी कविता के माध्यम से बहुत श्रीवृद्धि की है, चार चांद लगा दिए हैं उन्होंने। आधुनिक काव्य में भी भ्रमरगीत प्रसंग कवियों का कंठहार बना। भारतेंदु हरिश्चंद्र ने भी भ्रमरगीत प्रसंग से प्रभावित होकर उस पर प्रचुर मात्रा में लगभग पचास स्फुट पद भारतेंदु के मिलते हैं जो Bhramar Geet Yojna से जुड़े हुए हैं। सूरदास का स्पष्ट प्रभाव भारतेंदु पर भी दिखता है। हरिऔध के प्रिय प्रवास में भ्रमरगीत प्रसंग बहुत खूबी के साथ बहुत ही प्रभावी रूप में दिखाई देता है। वहाँ गोपी विरह का वह रूप नहीं जो पूर्ववर्ती साहित्य में था, लेकिन एक मौलिकता के साथ अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध भी इसका उल्लेख करते हुए दिखाई देते हैं। बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन ने भी इसका उल्लेख किया है। इस प्रसंग पर अगर हम विस्तार से देखें तो सत्यनारायण कविरत्न ने बहुत ही महत्वपूर्ण और उल्लेखनीय दृष्टि से कविता का भ्रमरगीत प्रसंग से जोड़कर नियोजन किया है।
युग के अनुकूल जो राष्ट्रीय चेतना, राष्ट्रीय भावना है, उसका समावेश भी कविताओं में किया गया है। और भ्रमरदूत नाम से लिखी गई रचना एक अलग पहचान बनाने वाली रचना के रूप में उपस्थित होने लगी। इसमें न उद्धव है न गोपियां, लेकिन माता यशोदा द्वारका में बसे श्री कृष्ण के पास संदेश भेजती हैं। तो प्रसंग को, कथा को एक नए आयामों के साथ, एक मौलिक आयाम के साथ प्रस्तुत करने का यत्न करते हैं। स्वदेश प्रेम, राष्ट्रीय भावना, निरक्षरता, देश को की दीनहीन अवस्था, इन सबको कवि ने मौलिक उद्भावनाओं के साथ इसी प्रसंग से जोड़ दिया है। राष्ट्रकवि मैथिलीशरण गुप्त द्वापर नाम के ग्रंथ में उद्धव गोपी संवाद को विस्तार से लिखते हैं और इसमें गुप्त जी ने भ्रमरगीत के स्थान पर विहंग को रखकर परंपरा के उस रूढ़ अर्थ को तोड़ा और एक नया प्रयास करके गोपियों में मर्यादा के साथ साथ वाग विदग्धता का भी सम्मिश्रण कर डाला। बाबू जगन्नाथ दास रत्नाकर, जिनकी चर्चा मैंने पहले की, उन्होंने उद्धव शतक लिखकर इस इस संदर्भ में, इस परंपरा में एक नया आयाम जोड़ दिया। आदि से लेकर अंत तक सभी भ्रमर गीतों के गुण इस रचना में विद्यमान है। यानी उद्धव शतक जो है वो अभी तक के जितने भ्रमर गीत मिलते हैं उन सब के समस्त गुणों का निचोड़ अगर कोई है, सार अगर कोई है, तो वो उद्धव शतक है। नंददास का दार्शनिक विवाद भी वहाँ विद्यमान है, सूर की सहृदयता भी और वाग विदग्धता भी विद्यमान है, देव और घनानंद का भाषा सौष्ठव भी वहाँ विद्यमान है। रत्नाकर के बाद कई कवि इस विषय पर रचनाएं करते रहे और उनमें रामशंकर शुक्ल रसाल का नाम विशेष रूप से, द्वारका प्रसाद मिश्र हैं, श्याम सुंदर दास दीक्षित हैं, लाला हरदेव प्रसाद हैं, जगन्नाथ सहाय हैं, ऐसे बहुत से कवि हैं जिनका नाम लिया जा सकता है। इस तरह जो सूर प्रणीत भ्रमर गीत है वह उद्धव गोपी संवाद का काव्य है की रचना और नियोजना है, अपने आप में एक विशिष्ट काव्य के रूप में उभर कर हमारे समक्ष आती है। लगभग सौ कवियों की रचनाएं इस विषय पर उपलब्ध होती हैं, लेकिन एक ही संकीर्ण विषय भिन्न भिन्न कवियों के द्वारा नए नए रूप में प्रस्तुत किया गया, यह एक उपलब्धि है मध्यकाल की, मध्यकालीन कविता की, और अपने आप में यह एक विलक्षण काव्य का प्रतीक बन गया। भ्रमरगीत का संबंध विप्रलंब श्रृंगार से मूल रूप से विरह और वियोग की जो अनुभूति है गोपियों की, क्योंकि गोपियों के विरह से आकुल और व्याकुल होकर कृष्ण उद्धव को साभिप्राय गोपियों को समझाने के लिए भेजते हैं, यह वही प्रसंग है। एक उपालंब काव्य के रूप में भी इसकी पहचान है, जिसमें गोपियों ने भ्रमर के व्याज से, व्याज माने बहाने से, उद्धव और उद्धव के व्याज से कृष्ण पर व्यंग्य किए हैं।
व्यंग्य प्रधान रचनाओं का संबंध उद्धव से है। इसमें भ्रमर को व्याज, भ्रमर के व्याज से उद्धव ज्ञानोपदेश और निर्गुण ब्रह्मोपासना पर व्यंग्य किया गया है। कवि साभिप्राय यह व्यंग्य करता और करवाता है। यह अंश सिद्धांत प्रधान है। इसके प्रतिपादक उद्धव ज्ञान और कर्मकांड में विश्वास करने वाली भक्ति के प्रतीक हैं। ज्ञान मार्गी भक्ति, जो कि निर्गुण काव्य परंपरा की मुख्य भक्ति है, तो ज्ञान मार्गी भक्ति उसके प्रतीक हैं उद्धव। और कर्मकांड में वो विश्वास रखने वाले। कृष्ण से संबंधित रचनाएं उपालंभपूर्ण है। उनमें उद्धव के व्याज से कृष्ण की स्वार्थ सेवी मनोवृत्ति को आधार बनाकर उन्हें उपालंब दिया गया। कृष्ण को जो मथुरा चले गए हैं, राजा बन गए हैं, उनके प्रति जो उपालंब का, उलाहने का भाव है गोपियों का, वे उद्धव को सामने खड़ा करके वो सारे उपालंब देती हैं और एक तरह से वो भंवरे को प्रतीक बनाकर उन पर व्यंग्य भी करती हैं। भ्रमरगीत का उद्देश्य ज्ञान पर प्रेम की विजय दिखाना है, ज्ञान पर भक्ति की विजय दिखाना है। मस्तिष्क पर हृदय की विजय दिखाकर सगुण साकार ब्रह्म की भक्ति भावना, इसको श्रेष्ठ प्रतिपादित करना भी है। सूर साहित्य का मूल आधार श्रीमद् भागवत है। भागवत में समाहित एक गोपी अकस्मात आए हुए भ्रमर को देखकर उसे कृष्ण दूत समझकर बहुत विह्वल होकर, बहुत उद्विग्न होकर अपनी बात कहती है और उसे संबोधित करते हुए कहती है कि हे कपटी, हे छली, और हे कपटी और छली के मित्र सखा मधुप, तू हमारे पैरों को मत छू। हम देख रही हैं, समझ रही हैं कि श्री कृष्ण की वनमाला हमारी सौत के वक्ष स्थल के स्पर्श से मसली हुई है। इस तरह भागवत में गोपी की अंतरतम की विरह वेदना स्वतः प्रकट होती है, उद्भूत होती है। गोपी भ्रमर गीत भी गाती है, गाती जाती है और कृष्ण के प्रति खोटी खरी बातें भी व्यक्त करती जाती है। यह एक आकस्मिक घटना के रूप में आकर एक गीत का रूप धारण कर लेती है। इसलिए गेयता की बात जो हमने की, गीत तत्व की बात जो हमने की, क्योंकि रागाश्रित कविता है, अलग अलग संगीत के जो राग हैं उन रागों पर आश्रित आधारित पद सूरदास ने लिखे हैं। तो संगीत के बड़े मर्मज्ञ विद्वान थे। सूर के पदों का गेय रूप में प्रस्तुतिकरण आज हम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, रेडियो टीवी पर खूब देखते और सुनते हैं।
उद्धव का ब्रज जाना, संदेश प्रकट करना गोपियों के प्रति और उद्धव गोपी संवाद कथानक के मुख्य अंश बनकर हमारे समक्ष आते हैं। सूरदास ने भ्रमर गीत को अत्यधिक महत्व दिया। सूर की जो कला है, सूर की जो काव्य कला है, सूर का जो अभिव्यक्ति कौशल है और भाव पक्ष है, उनका एक सम्मिश्रण, एक अद्भुत संगम हमें इस प्रसंग में मिलता है। सगुण भक्ति का संदेश देने में ही सूर की प्रतिभा का सर्वोत्तम उपयोग हुआ है। इसका मतलब सूरदास प्रारंभ में भले ही निर्गुण भक्ति की बात करते रहे, लेकिन जैसे ही वल्लभाचार्य के संसर्ग में, संपर्क में आए, उनकी भक्ति में आए, उनके शिष्य बने, गुरुत्व को स्वीकार स्वीकार किया, तभी से उन्होंने सगुण की महत्ता के प्रतिपादन का संकल्प ले लिया। सूर के भ्रमरगीत के उद्धव ज्ञान के प्रतीक हैं और गोपियां भक्त की और भक्ति की प्रतीक हैं, प्रेम की प्रतीक हैं। उद्धव की हार वास्तव में ज्ञान की हार है और गोपियों की विजय वास्तव में भक्ति और प्रेम की विजय है। <clears throat> Krishna अपने प्रिय बाल सखा उद्धव को गोपियों के पास भेजते भी इसी उद्देश्य से हैं कि भक्ति और प्रेम की विजय वो दिखा सकें निर्गुण भक्ति पर। ज्ञान के प्रतीक उद्धव अपने हृदय में अमित विश्वास और साहस लेकर आए। बड़ा विश्वास है उद्धव को अपने योग साधना पर, अपने ज्ञान गरिमा पर। उन्होंने लगता है कि ये उनके बाएं हाथ का खेल है। कृष्ण उनसे आग्रह करते हैं कि मेरा एक काम ये करो, और उद्धव बहुत उत्साहित हो जाते हैं कि मित्र के लिए ये काम तो बड़े सहज से काम का दायित्व है, इसलिए वो बड़े विश्वास के साथ, बड़े भरोसे के साथ, अपनी ज्ञान गरिमा के साथ वहाँ जाते हैं और गोपियों को उपदेश देना शुरू करते हैं कि योग करो, साधना करो, ये ये कृष्ण जो है ये कोई आराध्य नहीं है, आराध्य वह है जो कणकणवासी है, आदि आदि तरह तरह के वो उनको सुझाव देते हैं। ज्ञान मार्ग की ओर आकृष्ट करने का बीड़ा जब उद्धव उठाते हैं और वह अपना वक्तव्य, अपना भाषण, अपना परामर्श गोपियों को देना शुरू करते हैं, तो उनके अनुसार ब्रह्म को प्राप्त करने का एकमात्र उचित उपाय है, वह है योग। वो गोपियों से कहते हैं कि ये भक्ति भक्ति, ये प्रेम प्रेम छोड़ो और योग करो। अपनी योग साधना से अपने अंतरतम को सिद्ध करो। जो बात कबीर आदि संतों ने भी प्रकारांतर से कही है, कर का मन का डार के मन का मन का फेर। पर तभी उद्धव को एक उपालंब और ताना देती हुई, व्यंग्य करती हुई गोपी कहती है, हे अली, कहा जोग में नीको? कि हे भंवरे, ये बताओ, ये तुम्हारा योग जिसकी तुम बात बार बार कर रहे हो, इसमें अच्छा क्या है, इसमें क्या नीको है, भला क्या है? तजी रस रीति नंद नंदन की सिखावत निर्गुण फीको। वो कहा रस से आप्लावित भक्ति और प्रेम मार्ग, वो कृष्ण जो रसिक शिरोमणि है, उनको भुलाकर तुम हमें ये शुष्क, ये फीका निर्गुण भक्ति मार्ग, इसकी बात कर रहे हो। हमें तुम ये बताओ, इसमें ऐसा क्या है जो आकृष्ट करे, जो स्वीकार्य हो, जो हमें प्रभावित करे? ऐसी कोई अच्छाई, कोई भलाई इसमें हमें दिखाई नहीं देती। बेचारे उद्धव प्रारंभ से ही ऐसे तर्कों को सुनकर चकरा जाते हैं, घबरा जाते हैं और एक अन्य प्रयास वो करते हैं। तभी एक अन्य प्रहार गोपी करती है, कहती है, रेखा ना रूप बरन नहीं जाके, ताको हमें बतावत। जिसके न नाक है, न कान है, न आंख है, न मुंह है, न हाथ है, न पैर है, जो अदृश्य है, जो अलेख है, अरूप है, ऐसे ईश्वर की भक्ति की बात तुम हमसे करते हो, जिसे हम देख नहीं सकते, जिसे हम छू नहीं सकते। ऐसे आराध्य के प्रति हमारा भक्तिभाव भला जागृत कैसे होगा? तो रेखा न रूप बरन नहीं जाके, ताको हमें बतावत, अपनी कहो दरस वैसे को तुम कबहू हो पावत। अच्छा, हमारी छोड़ो, तुम अपनी बताओ कि ऐसा जिसे हम न देख सकते हैं, न छू सकते हैं, जो दृश्य नहीं है, जो प्रकट नहीं है, तुम उनके दर्शन कैसे करते हो? हमें वो उपाय बताओ। क्या तुम उन्हें देख सकते हो? क्या तुम उनके साथ उठ बैठ सकते हो? तम, तुम उनके साथ तमाम तरह की वो लीलाएं जो हमने की हैं वो कर सकते हो? वो क्रीड़ाएं कर सकते हो? उद्धव के पास कोई जवाब नहीं है, वो निरुत्तर हैं। इसलिए सूर ही उद्धव को वस्तुतः साभिप्राय कमजोर बनाते हैं, कमजोर दिखाना चाहते हैं, क्योंकि Surdas का जो प्रेय और श्रेय है वह तो है ही है कि सगुण को सशक्त दिखाना है और निर्गुण को अशक्त दिखाना है। इसलिए उद्धव कमजोर हैं। उद्धव बेचारे, उनकी जबान सूखने लगती है, उद्धव को कुछ सूझता ही नहीं कि गोपियों के इन तर्कों का उत्तर क्या दें।
अब उद्धव एक बार कृष्ण के नाम का बहाना लेकर समझाने में फिर जुटते हैं। मैं जो कह रहा हूं वही सब मुझे कृष्ण ने कहकर भेजा है। उद्धव कहते हैं गोपियों से कि ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये तो वो सब कुछ है जो मुझे कृष्ण ने कहा है कि मैं तुम्हें जाकर समझाऊं। पर गोपियों को कृष्ण पर अगाध अटूट भरोसा है, विश्वास है। वो मानती हैं हृदय से कि कृष्ण ऐसा कह नहीं सकते। वो मानती हैं कि यह कृष्ण का नाम लेकर उद्धव ये मिथ्या अनर्गल विचार कर रहा है हमारे समक्ष, इसलिए उनके कृष्ण ऐसा कह नहीं सकते। यह तो कुब्जा की चाल है, ऐसा गोपियों के मन में भाव आता है। वो कुब्जा जो सदैव उनके निकट रहती है या कृष्ण जिनके निकट रहते हैं, इसलिए यह सुनकर उद्धव को क्रोध आता है और वो कहते हैं तुम सब विरह के कारण अस्थिर चित्त हो गई हो, इसलिए मेरी बात को तुम समझ नहीं पा रही हो। अपने चित्त को स्थिर करो, एकाग्र चित्त करो और मेरी बात को ध्यान से सुनो। गोपियां सोचती हैं कि यह तो कृष्ण का मित्र है, फिर यह अनाप शनाप भला क्यों बोल रहा है? कृष्ण का मित्र है तो हमारे हित की बात करे, लेकिन ये तो हमारे अहित की बात कर रहा है, ये हमें कृष्ण को विस्मृत करने, भुला देने की बात कर रहा है। ये कैसा पत्रवाहक, कैसा संदेश वाहक है? इसलिए उन्हें बड़ा क्रोध भी आता है। हमारी सुनता नहीं, अपनी कहे जाता है। गोपियां कहती हैं, हे उद्धव, तुम मानसिक रूप से कुछ अस्वस्थ प्रतीत हो रहे हो, जाओ जाकर अपना पहले इलाज कराओ। उद्धव सोचते हैं स्त्री जाति है, बुद्धि का अभाव है, स्वाभाविक है। <clears throat> वे फिर अपना ज्ञान और निर्गुण की महिमा का बखान एक बार प्रारंभ करते हैं। गोपियां क्रुद्ध हो जाती हैं और कह उठती हैं, अटपटी बात तिहारी ऊधो, सुने सो ऐसी को है। ये बेसिर पैर की उल्टी सीधी तुम्हारी बातें, ये हम सुनने वाली नहीं है। यहाँ कौन है जो तुम्हारी बातें ये सुनेगा? तुम्हारा मानसिक संतुलन गड़बड़ा गया, तुम जाओ अपना कहीं इलाज कराओ, चिकित्सा कराओ। हम अहीर अबला सठ मधुकर, तिन्हें जोग कैसे सोएं। अबलाओं के लिए जोग थोड़ी होता है, योग तो पुरुषों के लिए होता है। और हम स्त्रियां हैं, कोमल हृदय हैं, कोमलांगी हैं, और तुम ये उल्टी सीधी बेसिर पैर की बातें आकर हमें क्यों कर रहे हो? इसलिए हे मधुकर, तुम मतवाले हो, तुम जाओ। कहा करो निर्गुण लेके हम जीवहूँ कान हमारे। हम तो अपने कृष्ण के भरोसे जिएंगी, ये तुम्हारा निर्गुण ज्ञान हमें नहीं चाहिए, तुम यहाँ से ले जाओ। तो ये जो योजना सूरदास ने की है, और बहुत लंबे संवादों के साथ, बहुत तर्क वितर्क के साथ, जिसके मुंह नहीं है तो बताओ मक्खन किसने खाया, जिसके पाँव नहीं है तो बताओ गौएं किसने चराई, जिसके हाथ नहीं है बताओ दूध किसने निकाला, ऐसे ऐसे तमाम तर्क वो देकर उद्धव को अंततः निरुत्तर करती हैं, पराजित करती हैं और उद्धव बेचारे लज्जित होकर फिर लौट जाते हैं और कृष्ण के समक्ष जाकर कृष्ण उनकी वह मनस्थिति और दशा देखकर समझ जाते हैं कि उनका उद्देश्य पूरा हुआ। वस्तुतः वो उद्धव को प्रेम और भक्ति के महात्म्य का ज्ञान दिलवाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने जानबूझकर उद्धव को गोपियों के पास भेजा था। वो तो जानते थे कि गोपियों का जो प्रेम है वह अडिग है, अटूट है, वो किसी के तर्क के सामने झुकेगा नहीं। तो ये जो पूरी योजना Surdas ने इस प्रसंग की की है, बाद के अनेक कवियों ने इस भ्रमरगीत प्रसंग को अपनी कविता का हिस्सा बनाया है। यह मध्यकालीन जो दर्शन है, जो भक्ति संप्रदाय हैं, उन सब के परस्पर द्वंद्वों को दिखाने का भी एक उपक्रम था और Surdas ने सगुण भक्ति की निर्गुण भक्ति काव्य धारा पर विजय इसके माध्यम से दिखाई है। तो यह सूर की कविता के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे जिनकी चर्चा हमने की। अगली बार हम अगले विषय के साथ आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। नमस्कार।
और इसी के साथ हम धन्यवाद देना चाहते हैं Dr. P. C. Tandon को, जिनके माध्यम से आज हमें Surdas पर विशेष रूप से चर्चा करने का मौका मिला, Surdas के बारे में जानने का मौका मिला और Bhramar Geet Yojna, इस पर भी हमने विशेष रूप से चर्चा की। तो मित्रों, हम यही चाहते हैं कि अगर आपके मन में कोई भी जिज्ञासा हो, आप ज़रूर हमारे साथ साझा करें। हमारी ईमेल आईडी है info dot C C at the rate N I C dot in. आप सभी से पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार। नमस्कार।